दान की महिमा, भगवान बुद्ध का जब पाटली पुत्र में शुभागमन हुआ, तो हर व्यक्ति अपनी अपनी सामपतिक स्थिती के अनुसार उन्हें उभार देने की योजना बनाने लगा। राजा बिंबिसार ने भी कीमती हीरे, मोती और रात्म उन्हें पेश किये, बुद्धदेव ने सब को एक हाथ से सहर्ष स्वीकार किया, इसके बाद मंत्रियों, सेफों, साहुकारों ने अपने अपने उपहार उन्हें अर्पित किये और बुद्धदेव ने उन सब को एक हा नार खा रही थी, मेरे पास कोई दूसरी चीज न होने के कारण, मैं इस अध्खाए फल को ही ले आई हूँ, यदि आप मेरी इस तुछ भेंट स्वीकार करें, तो मैं अहो भाग्या समझूंगी, भगवान बुद्ध ने दोनों हाथ सामने कर वफल ग्रहन किया, राजा बिम् हाथ से ग्रहन किया, लेकिन इस बुद्ध द्वारा दिये गए छोटे एवं जूटे फल को आपने दोनों हाथों से ग्रहन किया, ऐसा क्यों? ये सुन बुद्ध देव मुस्कराए और बोले, राजन, आप सबने अवश्य बहमूले उपहार दिये हैं, किन्तु ये सब आप ने मूँ का कौर ही मुझे दे डाला है, भले ही ये बुद्ध या निर्धन है, लेकिन इसे संपत्ती की कोई लालसा नहीं है, यही कारण है कि इसका दान मैंने खुले हरिदे से दोनों हाथों से स्वीकार किया है,